Hello दोस्तों, एक बार फिर से नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों आज हम एक ऐसे स्टॉक पर डिस्कस करने वाले हैं जिसमें पिछले ट्रेडिंग सेशन में दोस्तों फाइव परसेंट से एबव का मैं रैली का फिगर देखने को मिला। हालांकि दोस्तों इस स्टॉक का जो हिस्ट्री रहा है काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहा है, अभी तक अपने शेयर होल्डर को स्ट्रॉन्ग तरीके से मुनाफा दिया है। इसका ऑल टाइम का प्राइस की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो कितना स्ट्रॉन्ग तरीके से इसका प्राइस का ग्राफ है और अपने शेयर होल्डर को पिछले पाँच सालों में ज़बरदस्त तरीके से मुनाफा दिया है। स्टॉक की बात करें तो यहाँ पे दो हज़ार सोलह में हमें लिस्टेड होते हुए देखने को मिल रहा है और दोस्तों वहाँ पे इसका प्राइस हमें ओनली सिक्सटी फाइव के अराउंड में हमें देखने को मिला। हालांकि इस स्टॉक में हमें दोस्तों यहाँ पे बोनस शेयर हमेशा देखने को मिलता है और दोस्तों इसी साल इसका फेस वैल्यू भी स्प्लिट होते हुए देखने को मिला। लेकिन जो इसका प्राइस हमें सिक्सटी फाइव टू थाउजेंड सिक्सटीन का हमें देखने को मिल रहा है, ये दोस्तों एडजस्टेड प्राइस है और वहाँ से अभी तक स्ट्रॉन्ग तरीके से इस स्टॉक ने मुनाफा दिया है। और दोस्तों नेक्स्ट फाइव ईयर के लिए स्टॉक हमें काफ़ी शानदार तरीके से यहाँ पे देखने को मिल रहा है, तो आप लोग इस स्टॉक के ऊपर फोकस बनाकर रख सकते हो। तो चलिए इस स्टॉक से रिलेटेड हम सारे इन्फॉर्मेशन एक बार देखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों पिछली वन मंथ की हम बात करेंगे तो पिछली वन मंथ में इस स्टॉक में तीन परसेंट के अराउंड में यहाँ पे गिरावट का फिगर देखने को मिल रहा है। हालांकि पिछले सिक्स मंथ में यहाँ पे देख सकते हो, पिछले सिक्स मंथ में यहाँ पे तीस परसेंट के अराउंड में मुनाफा का फिगर यहाँ पे शो किया है। और दोस्तों पिछले एक साल की बात करेंगे, पिछले एक साल में यहाँ पे सेवेंटी सिक्स परसेंट से एबव का मुनाफा दिया है इस स्टॉक ने। और दोस्तों पिछले फाइव ईयर में यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे सात सौ बीस परसेंट का मुनाफा दिया है इस स्टॉक ने, जो कि इसका प्राइस हमें जैकपॉट की तरह देखने को मिल रहा है। यहाँ पे दोस्तों सबसे अधिक दिनों में इस स्टॉक में काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से मुनाफा का फिगर देखने को मिल रहा है। तो आप लोग इस स्टॉक के ऊपर फोकस बनाकर रख सकते हो, फ्यूचर में इसका प्राइस यहाँ से काफ़ी आगे जाते हुए देखने को मिल सकता है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो इसका रेवेन्यू का ग्राफ इस साल का सबसे हाईएस्ट फिगर हमें देखने को मिल रहा है। हालांकि पिछले फाइव ईयर का यहाँ पे ग्राफ है, एवरी ईयर का ग्राफ काफ़ी शानदार तरीके से हमें देखने को मिल रहा है। और दोस्तों यहाँ पे नेट प्रॉफिट की हम बात करेंगे तो यहाँ पे इस साल का सबसे हाईएस्ट ग्राफ हमें यहाँ पे देखने को मिला। और दोस्तों पिछले फाइव ईयर का ग्राफ भी एवरी ईयर का काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो फ्यूचर के लिए स्टॉक हमें अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। आप लोग इस स्टॉक के ऊपर फोकस बनाकर रख सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों इसका टेक्निकल चार्ट भी हमें यहाँ पे स्ट्रॉन्ग तरीके से देखने को मिल रहा है। यहाँ पे देखा जाए तो एक हैमर कैंडल बना के यहाँ से पिछले ट्रेडिंग सेशन में अच्छा खासा यहाँ पे रैली शो किया। और दोस्तों जो यहाँ पे हैमर कैंडल हमें देखने को मिल रहा है, एक यहाँ पे सपोर्ट के आसपास में हैमर कैंडल है, जिसके वजह से ये अच्छा खासा वर्क करते हुए हमें देखने को मिल रहा है। और दोस्तों यहाँ से इसका प्राइस हमें रफली वन थाउजेंड के रेंज में हमें जाते हुए देखने को मिल सकता है। तो आप लोग इस स्टॉक के ऊपर फोकस बना के रख सकते हो। इसका प्राइस एक अच्छा खासा यहाँ पे सपोर्ट जोन में फिलहाल ट्रेड करते हुए हमें देखने को मिल रहा है दोस्तों।
यहाँ पे दोस्तों इसका वीकली ग्राफ भी स्ट्रॉन्ग फिगर हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। यहाँ से इस स्टॉक में अच्छा खासा सपोर्ट लिया और दोस्तों यहाँ से काफ़ी शानदार तरीके से रैली शो किया। और दोस्तों यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे दोस्तों इस वीक का यहाँ पे एक हैमर कैंडल देखने को मिल रहा है, तो ये भी यहाँ पे दोस्तों बुलिश कैंडल है। तो यहाँ से इसका प्राइस हमें डेफिनेटली काफ़ी आगे जाते हुए देखने को मिल सकता है। तो आप लोग इस स्टॉक के ऊपर फोकस बनाकर रख सकते हो। यहाँ पे दोस्तों दो तीन हफ्ते से एक ही रेंज में यहाँ पे ट्रेड करते हुए हमें देखने को मिला, लेकिन दोस्तों पिछले हफ्ते में स्ट्रॉन्ग यहाँ पे गिरावट देखने को मिला। और रफली इसका प्राइस हमें देख सकते हो साढ़े आठ सौ के आसपास में आते हुए देखने को मिला था। और दोस्तों पिछले हफ्ते में इस स्टॉक ने यहाँ पे एक हैमर कैंडल यहाँ पे बनाया और दोस्तों यहाँ पे हैमर कैंडल से फिर से हमें अच्छा खासा इसमें रैली देखने को मिल सकता है। तो आप लोग इस स्टॉक के ऊपर फोकस बनाकर रख सकते हो। और यहाँ पे जब भी एक सपोर्ट लेवल लिया वहाँ से काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से यहाँ पे रैली शो किया, यहाँ पे भी एक अच्छा खासा सपोर्ट लेवल लिया और दोस्तों यहाँ से काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से रैली दिखाया। और दोस्तों यहाँ पे भी एक सपोर्ट लेवल हमें देखने को मिला और दोस्तों यहाँ से भी काफ़ी अच्छा खासा रैली शो किया। और दोस्तों यहाँ पे जो हमें प्राइस देखने को मिल रहा है एक अच्छा खासा सपोर्ट के ऊपर ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है। तो यहाँ से डेफिनेटली हमें इसका प्राइस आगे जाते हुए देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो इस स्टॉक का मार्केट कैपिटलाइजेशन एक लाख उन्नीस हज़ार करोड़ से एबव का फिगर है, जो कि अपने आप में काफ़ी शानदार है। और दोस्तों इस स्टॉक का फिफ्टी टू के हाई की हम बात करेंगे तो यहाँ पे रफली हमें नौ से अस्सी रुपये के आसपास का फिगर देखने को मिला, जो कि लो की यहाँ पे फाइव हंड्रेड के आसपास का फिगर देखने को मिल रहा है। इसका जो पी रेशियो है, इस स्टॉक का पी रेशियो सिक्सटी फोर के आसपास का है, जो कि इंडस्ट्री के पी रेशियो की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे फोर्टी फोर के आसपास का फिगर देखने को मिल रहा है। यानी कि जो इसका प्राइस है अकॉर्डिंग टू पीई रेशियो थोड़ा सा हाई है। तो यहाँ पे दोस्तों रिटर्न इक्विटी की बात करेंगे तो यहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग फिगर है और दोस्तों रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयड का फिगर भी काफ़ी अच्छा खासा है। और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो इस स्टॉक का जो फेस वैल्यू है रुपीज फाइव हमें देखने को मिल रहा है। हालांकि दोस्तों इस स्टॉक में प्रमोटर का होल्डिंग सिक्सटी थ्री परसेंट से एबव का है, जो कि थोड़ा सा हमें प्रमोटर का शेयर प्लेस देखने को मिल रहा है, जो कि कोई खास अधिक है नहीं। और दोस्तों जो इसका ई पी एस है ओनली हमें फोर्टीन रुपीज़ के आसपास का फिगर हमें देखने को मिल रहा है। और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो डेप्ट टू इक्विटी की बात करेंगे तो यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव सेवन का है, यानी कि कोई खास डेप्ट का फिगर भी है नहीं। और दोस्तों जो फ्री कैश फ्लो का फिगर है फोर्टी करोड़ के आसपास का फिगर है। और दोस्तों इसका जो पीईजी रेशियो है ये भी थोड़ा सा हमें हाई देखने को मिल रहा है। तो स्टॉक का P ratio and P E G ratio थोड़ा सा हाई है, जिसकी वजह से थोड़ा बहुत हमें यहाँ पे और करेक्शन देखने को मिल सकता है। अदरवाइज फ्यूचर में इसका प्राइस यहाँ से काफ़ी आगे जाते हुए देखने को मिलेगा।
दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो इसका क्वार्टरली सेल्स का फिगर यहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग फिगर हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पे देखा जाए तो पिछले क्वार्टर के अकॉर्डिंग इस साल क्वार्टर फर्स्ट में ज़बरदस्त इंक्रीमेंट के साथ में सेल्स का फिगर हमें देखने को मिला। और दोस्तों ऑपरेटिंग प्रॉफिट की हम बात करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो पिछले क्वार्टर के अकॉर्डिंग इस साल के क्वार्टर फर्स्ट में ऑलमोस्ट हमें टू टाइम्स यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट का फिगर देखने को मिल रहा है। और दोस्तों नेट प्रॉफिट की हम बात करेंगे तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट में भी कंपनी ज़बरदस्त तरीके से उछाल यहाँ पे दिखाया है। हालांकि इसका ईयरली सेल्स की बात करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो इसका एवरी ईयर का सेल्स का फिगर भी स्ट्रॉन्ग है। और दोस्तों ऑपरेटिंग प्रॉफिट का फिगर भी अच्छा खासा फिगर हमें देखने को मिल रहा है एवरी ईयर का। नेट प्रॉफिट की हम बात करेंगे तो नेट प्रॉफिट का फिगर भी यहाँ पे काफ़ी शानदार तरीके से हमें देखने को मिल रहा है। और दोस्तों इसका सेल्स ग्रोथ देख सकते हो ज़बरदस्त तरीके से हमें देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट ग्रोथ की बात करेंगे तो ये भी अपने आप में अच्छा खासा है। पिछले तीन साल का उनचास परसेंट कंपनी ने प्रॉफिट ग्रोथ दिखाया है। और दोस्तों स्टॉक प्राइस सी का फिगर भी यहाँ पे देख सकते हो ज़बरदस्त फिगर है, तो हमें इस स्टॉक के ऊपर फोकस बनाकर रखना चाहिए। रिटर्न इक्विटी की बात करेंगे तो ये भी काफ़ी अच्छा खासा फिगर हमें देखने को मिल रहा है। तो रिजर्व का फिगर भी यहाँ पे एवरी ईयर कंपनी अच्छा खासा इंक्रीमेंट के साथ में फिगर शो किया है। और दोस्तों ब्रोइंग्स की बात करेंगे तो थोड़ा बहुत हमें डेप्ट का फिगर देखने को मिल रहा है जो कि कोई खास अधिक है नहीं। और दोस्तों फिक्स एसेट की बात करेंगे तो फिक्स एसेट का फिगर भी यहाँ पे काफ़ी शानदार तरीके से हमें देखने को मिल रहा है। और दोस्तों हम बात करेंगे इस स्टॉक में शेयर होल्डर पैटर्न के रिगार्डिंग, तो यहाँ पे भी हमें सिक्सटी थ्री परसेंट से एबव का यहाँ पे प्रमोटर का शेयर देखने को मिल रहा है, जो कि दोस्तों एफ I का होल्डिंग काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। और दोस्तों एफ I ने काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से खरीदारी भी किया है इस साल के क्वार्टर टू। और दोस्तों डी I की बात करेंगे तो डी I की होल्डिंग भी काफ़ी अच्छा खासा है। और दोस्तों डी I ने भी थोड़ा बहुत यहाँ पे खरीदारी किया है, जो कि यहाँ पे रिटेल की बात करेंगे तो रिटेल ने यहाँ पे क्वार्टर टू में थोड़ा सा बिकवाली किया है यहाँ पे पिछले क्वार्टर के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे दोस्तों क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशन बुलिश है, एफ I ने खरीदारी किया है और यहाँ पे डी I ने भी अच्छा खासा खरीदारी करते हुए देखने को मिल रहा है। तो स्टॉक अपने आप में स्ट्रॉन्ग है, आप लोग इसके ऊपर फोकस बनाकर रख सकते हो। दोस्तों यहाँ पे डिस्कस कर रहा था मैं आप लोगों से वरुण बेवरेजेस लिमिटेड के रिगार्डिंग। दोस्तों बात करेंगे अगर यहाँ से इस स्टॉक में थोड़ा बहुत हमें गिरावट का फिगर देखने को मिलता है तो इसका प्राइस आठ सौ अस्सी के अराउंड में आते हुए देखने को मिलेगा। अदरवाइज फ्यूचर में इसका प्राइस हमें फिफ्टीन हंड्रेड के भी आसपास में देखने को मिल सकता है। हालांकि इसके लिए थोड़ा सा समय चाहिए। और दोस्तों इसका टेक्निकल चार्ट भी हमें काफ़ी शानदार तरीके से देखने को मिला, तो आप लोग इस स्टॉक के ऊपर फोकस बना के रख सकते हो।